हाय एवरीवन, ओपीडी में अक्सर मेरे पास लेडीज़ आती हैं, बोलती हैं कि मैडम नीचे पेट में, पेड़ू में इतना दर्द हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि बच्चा होने वाला है या फिर पीरियड आने वाले हैं। अब वो लेडी प्रेग्नेंट भी हो सकती है, वो लेडी नॉन प्रेग्नेंट भी होती है। कई बार यंग लड़कियां आती हैं शादी से पहले, कई बार लेडीज़ जो चालीस पचास के आसपास है, जो मीनोपॉज में पहुंच गई, उनको भी इस तरह के पेन होते हैं। तो क्या हर पेन इसी तरह का है कि भाई पीरियड आने वाला है या बच्चा होने वाला है? नीचे की तरफ लेडीज़ में स्पेशली पेड़ू में क्यों दर्द होता है, इसके बहुत सारे कारण होते हैं। आज हम सारे कारण विस्तार से पढ़ेंगे, इसको एंड तक जरूर सुनिएगा। पेट में नीचे की तरफ जो दर्द होता है वो सबसे मेन कारण, जो सबसे मैं कहती हूँ सबसे कॉमन कारण होता है, वो है गैस। अब गैस आप बोलोगे नीचे की तरफ कैसे बनेगी? आपका पेट एक डब्बे की तरह है। आपके पेट में यहाँ से फूड पाइप शुरू होके सीधे पेट में जाती है और यहाँ पर होती है पेट की थैली, जहाँ पर खाना चार घंटे के लिए रहता है, फिर वो नीचे जाता है। और आपकी जो आंतें हैं वो इतनी मीटर लॉन्ग होती है, इतनी मीटर ऐसे ऐसे लूप्स बने हुए होते हैं, वो पूरी नीचे तक तो जाती जाती है ना। पेड़ों में आपके बच्चेदानी के पीछे, यूट्रस के पीछे जो बड़ी आंत है उसका एंड होता है, वहाँ पर जाके वो पॉटी का रास्ता, एनस, रेक्टम, सिग्मॉइड कोलन, ये सब बनते हैं। तो आंतें तो पूरे पेट में भरी हुई हैं। अब तो कितनी बार पिक्चर्स में भी दिखाते हैं इस तरह से लूप्स निकलते हुए, मतलब जो ट्रॉमा वाली पिक्चर्स होती हैं, जो इस तरह की पिक्चर्स होती हैं जिसमें भाई स्टैब कर देते हैं या पेट पूरा खुल जाता है, तो दिखाते हैं किस तरह से इंटेस्टाइन्स अंदर भरी हुई होती हैं। काफ़ी कुछ अपने सिनेमा में भी आप आजकल देखने को मिलता है। तो बेसिकली आपका जो गैस का दर्द है वो ऊपर से लेकर नीचे तक कहीं भी हो सकता है। तो मेन कारण गैस होता है। अब ये गैस किस वजह से होती है? या तो आपने खाने में स्पाइसी फूड ज़्यादा ले लिया, खटाई ज़्यादा ले ली, तो आपके पेट में ब्लोटिंग हो गई, क्योंकि अंदर जो आपके एंजाइम्स हैं, डाइजेस्टिव जूसेस हैं, जूसेस हैं जो इसको डाइजेस्ट करते हैं खाने को, वो फूल गए, अंदर जो है वो सारा एसिड भर गया और इसकी वजह से आपका पेट फूल गया। या फिर आपने खाना ज़रूरत से ज़्यादा खा लिया, आपने पूरे दिन कुछ नहीं खाया, एकदम सडनली पेट को खूब सारा खाना दे दोगे तो पेट एकदम से फूल जाएगा। या फिर तीसरा कारण होता है, कई लोग वॉकिंग या एक्सरसाइज करते समय मुंह से सांस लेते हैं, हाँफ जाते हैं, मुंह से सांस लेते हैं, भाग रहे हैं, जॉगिंग कर रहे हैं, मुंह से सांस ले रहे हैं, उससे पेट फूल जाता है। और कहीं ना कहीं पेशेंट को लगता है या फिर उस इंसान को लगता है कि यार मैं तो पतले होने के लिए ये सब कर रही हूँ, मैं मोटी कैसे हो रही हूँ, मेरा पेट क्यों निकल रहा है। एक्चुअली पेट नहीं निकलता, वो पेट में गैस भर जाती है क्योंकि आप मुँह से सांस ले रहे थे इतनी सारी, राइट। तो आपकी जो लंग्स हैं, आपके फेफड़े की जगह वो गैस आपके पेट में चली जाती है, आपके फूड पाइप के थ्रू आपके इंटेस्टाइन्स में चली जाती है। तो गैस चाहे खाने की वजह से हो, चाहे भूखे रहने की वजह से हो, चाहे बहुत ज़्यादा खाने की वजह से हो, या फिर भागते भागते या दौड़ते दौड़ते आपने मुंह से सांस ले ली। दूसरा कारण होता है पेशाब में इन्फेक्शन, यानी कि यूरिन इन्फेक्शन।
आपकी जो बच्चेदानी है, जैसे कि आप फोटो में देख सकते हैं, बीच में होती है, आगे की तरफ होती है पेशाब की थैली और पीछे की तरफ होता है लैट्रिन का रास्ता, यानी कि रेक्टम एंड सिग्मॉइड कोलन। तो या तो रेक्टम सिग्मॉइड कोलन में प्रॉब्लम है, आपको कॉन्स्टिपेशन है, आपको कब्जी है, गैस तो हो ही गया, साथ में आपको कब्जी है तो आपका पेट जो है मरोड़े खाएगा, आपको ऐसा लगेगा बार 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 पॉटी आ रही है। कई बार वो फीलिंग पॉटी की ना होकर ऐसा लगता है बस नीचे जोर लग रहा है, ऐसा लग रहा है यूट्रस पे जोर लग रहा है, क्योंकि यूट्रस की दीवार जो विजाना की दीवार है और रेक्टम की दीवार वो बिल्कुल पास पास होते हैं। सिमिलरली यूट्रस के आगे होता है ब्लैडर, ब्लैडर यानी कि पेशाब का रास्ता, उसका जो नीचे वाली पाइप होती है यूरेथ्रा, वो लेडीज़ में इतनी छोटी सी होती है। इन्फेक्शन जल्दी होता है, ये मैं कई बार बता चुकी हूँ, लेडीज़ में as compare to males infection जल्दी होता है। तो जब भी यहाँ पर इन्फेक्शन होगा या फिर कोई ऐसी चीज़ जो यूट्रस के ऊपर है या आसपास है जो कि उस पर प्रेशर डाल रही है, तो आपको बार बार यूरिन जैसा लगेगा। लेकिन हर पेशेंट हमको आके ये नहीं बताती मेरे को बार बार यूरिन जैसा लग रहा है, वो बोलती मुझे नीचे ऐसा प्रेशर आ रहा है जैसे बच्चा हो रहा है। स्पेशली जो प्रेग्नेंट होती है वो डर जाती हैं, उनको लगता है कुछ ऐसा ना हो जाए कि मेरा बच्चा बाहर आ जाए। फर्स्ट ट्राइमेस्टर में, सेकंड ट्राइमेस्टर में मैम प्रेशर पड़ रहा है, मैम प्रेशर पड़ रहा है, चेक करो तो कुछ नहीं होता। It may be because uterus heavy है, वो पेशाब की थैली को दबा रहा है, या आसपास इन्फेक्शन है वो नीचे की तरफ पुश कर रहा है। तीसरा कारण क्या हो सकता है? एक तो हो गया पूरा गैस, कॉन्स्टिपेशन यानी कि आंतों से रिलेटेड, एक हो गया आपके पेशाब की थैली से रिलेटेड, तीसरा होता है हर्निया। अभी हर्निया बहुत कम देखने को मिलता है। अगर नीचे की तरफ हर्निया बन रहा है तो आपको स्वेलिंग होगी, आप खांसेंगे या उठ के खड़ी होंगी तो आपके गोल से एक गुब्बारे जैसा आपके नीचे फूल जाएगा। अब वो डिपेंड करता है कहाँ पर है, पेट के ऊपर है या बिल्कुल पेड़ों में नीचे जाके है, क्योंकि पूरी इंग्वाइनल कनाल होती है जहाँ पर ये हर्निया कभी भी बन सकता है। लेडीज़ में ये वाला हर्निया इतना कॉमन नहीं है, जेंट्स में ज़्यादा कॉमन है। लेडीज़ में कौन सा हर्निया कॉमन है? अम्बिलिकल, यानी कि जो आपकी नाभि है वहाँ से हर्निया बनना। स्पेशली जो मोटी लेडीज़ होती हैं उनके बीच वाला ये हिस्सा कमज़ोर हो जाता है जो नाभि के आसपास होता है, तो वहाँ पर हर्निया बन जाता है। या फिर अगर आपको पहले कोई ऑपरेशन हुआ है, उसको बोलते हैं इंसिजनल हर्निया। इंसिजनल हर्निया यानी कि जहाँ भी आपको स्कार है, जहाँ पर आपको टांके लगे, पेट को काट के वापस जोड़ा गया है, वहाँ पर वो वीक हो जाता है। और अगर आपने अपने बॉडी का ध्यान नहीं दिया, आप मोटे हो गए या आपके मसल्स बिल्कुल खत्म हो गई, तो वहाँ से हर्निया बन जाएगा। तो ये कुछ कारण होते हैं जो कि यूट्रस से रिलेटेड नहीं है, बच्चेदानी से रिलेटेड नहीं है, लेकिन फिर भी आपको नीचे प्रेशर ऐसा लग रहा है कि जैसे बच्चेदानी से कुछ बाहर आ रहा है। अब आते हैं बच्चेदानी के कारण। बच्चेदानी का कारण मेन जो होता है वो होता है आपको पीरियड्स आने वाले हैं, जो कि बड़ा कॉमन है। पीरियड्स आने वाले होंगे तो ऑब्वियसली आपको नीचे प्रेशर आएगा। पीरियड्स के एक दो दिन पहले से नीचे प्रेशर आना, फीलिंग आना कि कुछ आने वाला है, वो नॉर्मल है। सेकेंड चीज़, अगर आप प्रेग्नेंट हैं, आपको एबॉर्शन जैसा फील आ रहा है तो डेफिनेटली आपको डॉक्टर के पास जाना ही जाना है, ठीक है। तो ये तो दो कारण हो गए जो एक्चुअली आपके सिम्टम से मैच हो रहे हैं, जो आपको लग रहा है एक्चुअली वही होने वाला है, या तो एबॉर्शन होने वाला है, आपको फील हो रहा है, या फिर आपको पीरियड्स आने वाले हैं। तीसरा होता है गांठ। बच्चेदानी में गांठ यानी कि फाइब्रॉइड, रसौली जिसको हम बोलते हैं, इसके ऊपर मेरे दो तीन वीडियोस आ चुके हैं। बच्चेदानी में जो गांठ होती है वो मांस की गांठ होती है, वो दवाई से नहीं गलती है, उसको हम दवाई से कोशिश भी करें तो गला नहीं सकते। दो तीन चार सेंटीमीटर तक की गांठ को फिर भी थोड़ा बहुत दवाई से कंट्रोल कर सकते हैं, स्पेशली अगर आपको कोई सिम्टम नहीं है, अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है तो उसको पड़े रहने दे सकते हैं।
चार सेंटीमीटर से ज़्यादा की गांठ को सर्जिकली निकालना पड़ता है। अभी नहीं तो बाद में निकालना पड़ेगा। आप अभी बोलेंगे मुझे कोई तकलीफ नहीं हो सकता कुछ साल बाद आपको तकलीफ शुरू हो जाए। या फिर जिन लोगों को गांठ है उनको कई बार मीनोपॉज के बाद ब्लीडिंग शुरू हो जाती है, रजोनिवृत्ति के बाद वापस ब्लीडिंग आ जाती है। तो ये जो गांठ होती है ये कहीं भी बन सकती है। आप देख रहे हैं फोटो में, यूट्रस में कहीं भी, यूट्रस के ऊपर, यूट्रस के आगे, साइड में, पीछे, नीचे, बच्चेदानी के मुंह पे ये फाइब्रॉइड कहीं भी बन सकता है। जहां ये बनता है उसके हिसाब से इसके सिम्टम्स होते हैं। तो नीचे जो प्रेशर आता है वो जनरली वो वाला फाइब्रॉइड होता है जो बच्चेदानी के अंदर लटक रहा है। बच्चे की तरह बच्चेदानी की कैविटी में अंदर जो उसकी जो पूरी हॉलो कैविटी है उसके अंदर वो लटक रहा है। तो वो बार बार ऐसे फीलिंग देगा कुछ चीज़ बाहर आ रही है, क्योंकि यूट्रस उसको बाहर फेंकने की कोशिश करता है। उसको बोलते हैं सिम्पसन पेन। सिम्पसन पेन यानी कि रुक रुक के रुक रुक के पीरियड की तरह प्रेशर आना और ऐसा लगना कुछ बाहर आ रहा है। तो एंडोमेट्रियल पॉलिप या फाइब्रॉइड जो अंदर की तरफ लटक रहा है वो इस तरह के सिम्टम देगा। अब आते हैं लास्ट कॉज यानी कि यूट्राइन प्रोलैप्स। प्रोलैप्स के ऊपर मेरे ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, मैं वीडियो रिलीज कर भी चुकी हूँ कि प्रोलैप्स क्या होता है, ये आपको पता होगा प्रोलैप्स क्या होता है। बेसिकली आपकी मांसपेशियां जब ढीली हो जाती हैं तो आपकी बच्चेदानी थोड़ी सी जगह से नीचे आ जाती है। एनाटॉमिकली जो इसका पोजीशन है वो हम मेडिकल स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं, मैं मेडिकल स्टूडेंट्स को पढ़ाती हूँ। इसको जो लेवल होता है वो स्पाइन के लेवल पे होता है, यानी कि इस्चियल स्पाइन, जो कि शायद आप लोग मोस्टली नहीं समझेंगे, जो डॉक्टर्स और मेडिकल स्टूडेंट्स मुझे सुन रहे हैं वो समझ जाएंगे। तो जो इस्चियल स्पाइन है, जो पेल्विक बोन है, उसकी इस्चियल स्पाइन पे एक्सटर्नल ऑस यानी कि बच्चेदानी के मुंह का जो बाहर वाला हिस्सा है वो रहता है। अगर वहां से वो थोड़ा नीचे आ गया तो उसको बोलते हैं प्रोलैप्स। कारण बहुत सारे होते हैं। पहले तो स्टेजेस समझो। स्टेजेस होती हैं stage one, two, three and four. Stage one, अगर डॉक्टर ने आपकी पर्ची पे लिखा है स्टेज वन प्रोलैप्स है, यानी कि बच्चेदानी थोड़ी सी नीचे आई है लेकिन अभी भी वो विजाइना के अंदर ही है। स्टेज टू यानी कि विजाइना के मुंह पे आ चुका है वो, और थ्री एंड फोर में वो पूरा बाहर लटक जाता है। तो टू, थ्री एंड फोर में सर्जरी की जरूरत होती है, वन को हम बिना सर्जरी के ठीक कर सकते हैं। आपको पता कैसे चलेगा कि आपको प्रोलैप्स हो रहा है? आपको नीचे हैवीनेस लगेगी, आपको ऐसा लगेगा मुझे बार बार टॉयलेट आ रही है क्योंकि टॉयलेट पूरी निकल नहीं रही है, आधे से ज़्यादा टॉयलेट का रास्ता बाहर लटक गया तो आपको बार बार उसको अंदर पुश करके टॉयलेट करना पड़ेगा। सेम अगर पीछे की वॉल बाहर आ रही है तो आपको बार बार पॉटी जैसा लगेगा, आपके पार्टनर को थोड़ा बल्ज फील हो सकता है सेक्स के समय। तो ये सारी प्रॉब्लम्स आपको फील होंगी। साथ में बैक एक, क्योंकि बच्चेदानी जो है वो रस्सियों से यहाँ लटकी हुई है, तो जो रस्सियाँ हैं वो भी नीचे खींचनी शुरू हो जाती हैं, तो जहाँ जहाँ से वो खींचेंगी वहाँ पर बैक एक, नीचे टमी में पेन, इस तरह के प्रॉब्लम्स आएंगी। कुछ लेडीज़ प्रेग्नेंट भी हो जाती हैं या प्रेगनेंसी के समय भी उनका यूट्रस बाहर आता है, तो ऐसे में क्या करना चाहिए? कुछ नहीं, एक रिंग पेसरी आती है, एक छल्ला आता है जिसको हम अंदर लगा देते हैं। नॉर्मली पांचवें महीने में, जैसे ही चौथा महीना खत्म हो गया आप पांचवें में जाएंगे, बच्चेदानी अपने आप ऊपर खिंच जाती है, तो कोई प्रॉब्लम होती नहीं है। बट हाँ, कंसीव करने में दिक्कत हो सकती है अगर आपको प्रोलैप्स है। इन सब चीज़ों के अलावा आपको कई बार पेनफुल सेक्सुअल इंटरकोर्स यानी कि डिस्परोनिया जिसको हम बोलते हैं, ये भी प्रॉब्लम हो सकती है। प्रोलैप्स के ऊपर पूरा वीडियो रिलीज हो चुका है, इसके ट्रीटमेंट्स बहुत तरीके होते हैं। आपको अपनी मांसपेशियों को टाइट रखना है। डिलीवरी के बाद स्पेशली जो मोटी लेडीज़ हैं उनमें ये ज़्यादा चांसेस होते हैं कि प्रोलैप्स हो जाए, या बहुत ज़्यादा जो जिमिंग और रनिंग करती हैं उनको अपनी कीगल एक्सरसाइज यानी कि पेल्विक मसल्स को बहुत टाइट रखना जरूरी है। साथ ही में अगर आपको लग रहा है आपको प्रोलैप्स हो रहा है तो जो भी प्रिकॉशंस आपके डॉक्टर बता रहे हैं, जैसे एब्डोमिनल प्रेशर नहीं बढ़ना चाहिए, आपके पेट पे प्रेशर खांसी की वजह से, कॉन्स्टिपेशन की वजह से जब जब प्रेशर बढ़ेगा तो आपकी बच्चेदानी और नीचे सरकेगी। तो आपको इन सब चीज़ों से बचना है। इसके ट्रीटमेंट में मेडिसिन तो कुछ खास नहीं करती है काम, मेनली सर्जरी है। सर्जरी में ओपन सर्जरी भी होती है, यानी कि विजाइनली हम यूट्रस को निकाल के या अंदर बिठा के टाँके लगा दें, या फिर हम दूरबीन से भी इसको ठीक कर सकते हैं। तो ये हो गया आज का टॉपिक, यानी कि आपको लेडीज़ को पेड़ू में दर्द क्यों होता है। तो अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। मुझे मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से आप फॉलो कर सकते हैं। मेरे से पर्सनली वीडियो कॉल और voice call के लिए आपको या तो इस नंबर पे व्हाट्सएप करो, कॉल मत करो, और या फिर आप मेरी वेबसाइट के थ्रू जाके कंसल्टेशन बुक कर सकते हो। Thank you very much.